Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं और आज की ये वीडियो है tally prime की। देखिए, सेल्स की एंट्री जो पास की जाती है उसमें अगर हम टाइटल प्रिंट करना चाहते हैं, अपने दुकान का नाम प्रिंट करना चाहते हैं या एंट्री को ही पास करना है हमें, तो पहले तो हमें परचेज की एंट्री करनी होगी। हर हाल में हमें परचेज तो करना ही होगा। ये सवाल तो आपसे पक्का पूछा जाएगा कि अगर आप कहीं काम करने जाते हैं, सपोज कीजिए गुड्स का व्यापार, सामानों का व्यापार है, जैसे कि रिफाइंड ऑयल का बिजनेस है या होलसेल सप्लायर का बिजनेस है, तो वहां पर जो चीजें होलसेल में परचेज होकर आती हैं, जैसे कोई भी सामान कहीं से परचेज होकर के ही आता होगा। जैसे मेरी एक दुकान है तो मैं कहीं से सामान खरीदता हूँगा, वहां से ले आकर अपने दुकान पे लेके आता हूँगा, वहां से फिर मैं सेल करता हूँ ज़्यादा दाम में, ताकि हमें प्रॉफिट हो जाए। परचेज में और सेल्स रेट में डिफरेंस जो होता है वही हमारा प्रॉफिट होता है। तो पहले आपको परचेज में एंट्री पास करनी जरूरी है, तो मैंने परचेज में किया हुआ है। उसके बाद प्रिंटिंग कॉन्फ़िगरेशन वगैरह भी देखते हैं। पहले हम चलते हैं सेल्स वाउचर में। मैंने परचेज ऑलरेडी कर रखा है तो हम डायरेक्टली आ जाते हैं सेल्स वाउचर में। एफ एट प्रेस करके आप सेल्स वाउचर में आ सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर कभी कभी क्या होता है, सिनेरियो थोड़ा अलग टाइप का होता है, तो यहां से चेंज मोड दिया हुआ है, कंट्रोल एच शॉर्टकट की होती है, कंट्रोल एच प्रेस कर दीजिए और यहां से आप चेंज मोड पर जाकर के मोड को चेंज कर सकते हैं। अगर आपका इस तरह से शो कर रहा हो, ठीक है, तो आप बिल्कुल घबराइए मत, आप सीधा कहां चले जाइए, यहां पर आ जाइए चेंज मोड पर, या कंट्रोल एच डायरेक्टली प्रेस कर लीजिए। जैसे ही प्रेस करेंगे तो आपको आइटम इनवॉइस ऊपर दिखाई पड़ेगा, आप इसी मोड में आ जाइए। यहां पर यहां पर आएगा पार्टी का नेम, तो एक डेटर पार्टी मैंने बनाया है। मैं आपको एक बार फिर से डेटर पार्टी अलग से बना के दिखा देता हूं। लाइक यहां पे मैं लिख देता हूं वसीम, ठीक है। अब ये एक नाम एग्जांपल के लिए मैंने ले लिया और यहां पे लिख देता हूं डी, ताकि बहुत सारी पार्टियां इसमें बनी हुई हैं तो हमें पता चलता रहे कि ये डेटर पार्टी है, ठीक है। यहां से एस प्रेस करता हूं क्योंकि इनका ग्रुप क्या होगा, सन्ड्री डेटर का ग्रुप होगा, तो ये सन्ड्री डेटर कर दिया। Maintain balance bill by bill, इसको यस रखना है, ठीक है। और यहां से बाकी सारी चीजें ठीक है, और एंटर प्रेस करते हुए हम क्या करेंगे, इसको एक्सेप्ट कराएंगे, ठीक है। यहां पर भी enter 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 करेंगे, ठीक है, और एंटर प्रेस करते हुए इसको भी एक्सेप्ट करा लेंगे। यहां पर सेल्स अकाउंट का लेजर आएगा जिसे हम अंडर सेल्स अकाउंट के ग्रुप में डाल देंगे, तो ये डाल दिया हमने। अब यहां पर उन सामानों की बात कर लेते हैं। यहां पर बहुत सारा कीबोर्ड हमारे पास पड़ा हुआ है, सेल करते हैं, ठीक है। अब यहां पे लोकेशन आ गया, हमने इसमें लोकेशन भी बना रखा है, यानी गोडाउन भी बना रखा है। तो यहां चलते हैं न्यू कॉलोनी गोडाउन में, देखते हैं पांच सौ पचास आइटम हमारे पास मौजूद है। तो यहां पर पांच सौ पचास आइटम हम सेल भी कर दे रहे हैं। तो यहां पे सेलिंग की प्राइस आ रही है आठ सौ रुपए, देख सकते हैं आठ सौ रुपए पर यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ रहा है। आप चाहे तो इसको बढ़ा भी सकते हैं, आठ सौ पचास भी कर सकते हैं। तो यहाँ आठ सौ पचास कर देता हूँ, एंटर करते हैं, एंटर करते हैं। अगर किसी अन्य गोडाउन से उठाना है तो वो भी गोडाउन हम ले सकते हैं। लाइक एक देवरिया गोडाउन करके भी मैंने बना रखा है, तो यहाँ पे देवरिया गोडाउन में पचास की संख्या में ये है, पचास पचपन जो भी हो, तो यहाँ पर वो भी ले लेते हैं। अगर अन्य किसी गोडाउन में भी है तो वहां से भी आप लेके आ सकते हैं। लाइक मेन लोकेशन में देख सकते हैं, यहाँ पे ये मेन लोकेशन भी पड़ा हुआ है यहाँ पे, तो यहाँ पे तेरह सौ आइटम हम नेम लो, मेन लोकेशन से ले लेते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी अगर किसी गोडाउन से लेना चाहते हैं, लाइक राहुल नगर गोडाउन है, तो यहाँ पे इससे भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जितना मौजूद होगा उतना ही लेंगे, तो यहाँ तीन सौ ले लेते हैं। तो तीन सौ किया हमने, ज्यादा लेंगे तो नेगेटिव आपको स्टॉक आएगा, ठीक है। इतना ही हमने ले लिया और फिर यहाँ पर एंटर प्रेस करते हुए नीचे आते हैं, ठीक है। अगर कोई अन्य आइटम भी हम लेना चाहते हैं तो यहीं पर आपको देना होगा, ऐसा नहीं कि आप नीचे करके चले जाइएगा तो यहां पर दीजिएगा तो यहां पर आइटम शो नहीं करेगा, आपको लेजर्स शो करेंगे तब, ठीक है। स्टॉक आइटम के खाते आपको तभी दिखाई पड़ेंगे जब इसके ठीक नीचे आप स्टॉक आइटम को लगाना चाहेंगे तो यहां पे लगा पाएंगे, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए ये राइस है, तो यहाँ पे अब राइस ले लेता हूं। तो ये राइस लिया हमने, कौन से गोडाउन से लेना है, देवरिया गोडाउन से लेना है। तीन किलो मौजूद है तो तीन किलो बेच देते हैं, क्या करना है, कमी है, कमी बेच देते हैं। यहाँ पे कीमत लगा देता हूं पैंतालीस रुपए किलो, ये हमने डाल दिया कीमत, एंटर प्रेस किया, ठीक है। इसके बाद फिर आते हैं पल्स है, देख लेते हैं, पल्स नहीं है हमारे पास। tally prime की बुक है, तो tally prime की एक सौ संतावन, यहाँ पे देख लेते हैं कि कौन से गोडाउन में मौजूद है। तो देखिए न्यू कॉलोनी में छप्पन दिख रहा है, तो यहाँ पचास हम सेल कर देने वाले हैं। और यहाँ पर कीमत क्या रखेंगे हम, तेरह सौ पचास रुपए इसकी कीमत हम लगा देंगे, ठीक है। इससे कम में हमने खरीदा था लेकिन इससे ज्यादा में हम बेच रहे हैं। तो यहां पर देख सकते हैं ये सारी डिटेल यहां पे आ गई है, ठीक है। अब यहां पर आएंगे, यहां पर आपको लेजर्स लगाने हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहां पर लेजर्स लगाने हैं। तो अगर आपने एक्टिवेट कर रखा होगा, इसमें एक्टिवेटेड नहीं है पहले से, जीएसटी एक्टिवेट नहीं किया है, यहाँ पे देखेंगे अगर मैं सीजीएसटी लगाता भी हूं तो यहाँ कैलकुलेट नहीं होगा, एक्टिवेट नहीं किया मैंने, बंद कर दिया उसको, तो जीएसटी आपको एक्टिवेट भी करना होगा, ठीक है। तो एक्टिवेट कैसे होगा, एक्टिवेट करने के लिए और कुछ नहीं करना, आपको यहाँ से एफ इलेवन की प्रेस करनी है। तो यहाँ पे देखेंगे तो ये G S T goods and service tax ये नो है, तो इसको यस कर दीजिएगा, ठीक है। एंटर प्रेस कीजिएगा, एंटर प्रेस कीजिएगा। यहाँ पर एससी ऑफ अदर टेरिटरी इसको नो रखिएगा, ध्यान दीजिएगा, इसको यस कर देंगे तो फिर आपका जीएसटी इधर उधर हो जाएगा, कैलकुलेट नहीं होगा सही से, ठीक है। एंटर प्रेस कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए। जीएसटी की डिटेल को अल्टर करने के लिए इसको यस करेंगे, यस करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इक्कीस परसेंट जीएसटी लगा दिया गया है, ठीक है। एंटर प्रेस करते हुए इसको करा लीजिए अब एक्सेप्ट, ठीक है। तो अब आप जीएसटी को कैलकुलेट कर पाएंगे, यानी कि जीएसटी ऑटोमेटिकली कैलकुलेट होकर आएगा, ठीक है।
यहाँ पर देखिए C G S T automatically calculate हो गया। सी जी एस टी का लेजर पहले लगाया था, कुछ नहीं आ रहा था, अब आने लगा, ठीक है, ये तो हो गया। अब यहाँ पर एस जी एस टी भी लगाएंगे क्योंकि सेम स्टेट का मामला है, तो सेम स्टेट का जब भी मामला आएगा तो आप C G S T S G S T दोनों ही लगाएंगे, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हमने कर दिया, एंटर प्रेस किया, न्यू रेफरेंस, न्यू रेफरेंस करके और इसको एक्सेप्ट करा लीजिए, चाहे तो नरेशन भी डाल सकते हैं। अब आ जाते हैं प्रिंटिंग की कॉन्फ़िगरेशन पे। यहाँ पे दो बार डी प्रेस करता हूँ, वसीम नाम से था हमारा, यही है हमारा बिल। अल्ट के साथ पी प्रेस करते हैं और आई बटन प्रेस यहां से करूंगा मैं, तो यहां पर आप प्रिंटिंग देख पाएंगे कि प्रिंटिंग किस तरह की आ रही है। ये देख सकते हैं प्रिंटिंग कैसा आ रहा है, ठीक है। तो इसमें प्रिंटिंग में यहां पर ऊपर देखिए टैक्स इनवॉइस लिखा हुआ आ रहा है, लिखा हुआ आ रहा है। तो ये टैक्स इनवॉइस हटाना है हमें, हम यहाँ चाहते हैं कि हमारी दुकान का नाम है, तो यहां पर क्या करना है, आपको कॉन्फ़िगरेशन पे चले जाना है, ठीक है। और आपको इसमें टाइटल देखना है, टाइटल कहीं दिया हुआ है तो टाइटल से ही आपको इसको चेंज करना है। तो देखिए ये नीचे जो है टाइटल टैक्स इनवॉइस करके आ रहा है, तो यही तो लिखा हुआ है, तो इसको हटा देते हैं हम, ठीक है। जैसे मान लीजिए एक तो हमारा चेला है, वो लिखता है जय पीतर बाबा, तो पीतर बाबा लिख देते हैं, ठीक है। आप यहाँ कुछ भी दे सकते हैं, तो यहाँ पे लिख दिया मैंने जय पीतर बाबा, ठीक है। तो ये लिख दिया जय पीतर बाबा। अब ये जो है यही टाइटल में शो करेगा आपको, ठीक है। कंट्रोल ए प्रेस किया और कंट्रोल ए प्रेस करने के बाद फिर कंट्रोल ए प्रेस कर देते हैं। अब इसका प्रीव्यू देखते हैं, तो प्रीव्यू देखेंगे तो जो लिखे रहेंगे वही जो है टाइटल में आएगा। देख सकते हैं यहाँ पे टाइटल में वही लिखा हुआ आ रहा है। तो I hope कि ये वीडियो आपको जरूर समझ में आएगी। अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए कोई और क्रेडिटर पार्टी होती, सॉरी डेटर पार्टी होती, तब क्या करते? जैसे मान लीजिए ये तो एंट्री पास हो गई, लेकिन डेटर पार्टी अदर स्टेट की है, तो उस कंडीशन में आई जी एस टी आप लगा देते हैं। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूं, मैं एक बार फिर इसी में आपको एंट्री पास करके दिखा भी दे रहा हूं। देखिए we button press किया, आगे सेल्स। यहां पर आपको क्या करना है, डेटर पार्टी लेना है, तो यही डेटर पार्टी मैं ले लेता हूं, ठीक है। या आप नया बना सकते हैं ये डेटर पार्टी, क्योंकि इसमें पहले से सेट है, सेम स्टेट है इस डेटर पार्टी का, तो हम एक अदर डेटर पार्टी बना लेते हैं। यहां से क्रिएट पे जाएंगे और एक डेटर पार्टी बना लेते हैं हम। तो एंटर प्रेस किया और यहां पर डेटर पार्टी का नाम मैं दे देता हूं बाबू, ठीक है। आप कोई भी डेटर पार्टी इस तरीके का नाम जो भी आपका हो वो दे सकते हैं। यहाँ डी प्रेस कर देता हूं डेटर पार्टी के लिए। अब इनका जो एड्रेस है वो सारी चीजें हमको यहाँ पे देनी है। तो यहाँ देखिए स्टेट उत्तर प्रदेश आ रहा है, मैं यहाँ पे कर देता हूँ हरियाणा, हरियाणा कर देता हूँ, ठीक है। कोई भी स्टेट अदर स्टेट कर देंगे, उत्तराखंड कर देंगे, हरियाणा कर देंगे, कोई भी कर सकते हैं आप। चलिए गुजरात ऊपर दिख रहा है, यही कर देते हैं, इंडिया में ही है नो डाउट। एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, इसको एक्सेप्ट करा लिया, ठीक है। अब यहाँ पर C G S T S G S T लगाएंगे तो कैलकुलेटर नहीं होगा। तो कई बार जो बिगिनर्स हैं उनको डाउट हो जाता है बार बार, तो डाउट आप मत करिए और वीडियो को एक बार ध्यान से देख लेंगे तो एकदम समझ में आ जाएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए राघव नगर में सौ ठो मौजूद है कीबोर्ड, तो सौ ठो ले लेते हैं, तो ये सौ ठो बेच देते हैं, तो सौ पूरा बेच देते हैं अब इस बार, ठीक है। आठ सौ पचास रुपए का एक, ठीक है। यहाँ पर एक आइटम ले लिया मैंने, अगर किसी अन्य गोडाउन से लेना चाहे तो आप ले सकते हैं, लेकिन अन्य गोडाउन में है नहीं ये, तो बस इतना ही रख, रखते हैं एक आइटम में। अब फिर आते हैं नीचे, यहाँ पर कुछ और देखते हैं और क्या क्या बचा हुआ है। शुगर बचा हुआ है हमारे पास, काफी स्टॉक है शुगर का, तो शुगर यहाँ से लोकेशन देख लेते हैं, देवरिया में तो है नहीं, कहाँ पे है, यहाँ पर दो सौ किलो है, न्यू कॉलोनी गोडाउन में दो सौ किलो है, तो दो सौ किलो का दो सौ किलो हम बेच देते हैं, ठीक है। यहाँ पे कीमत रख देंगे पैंतालीस रुपए किलो, ठीक है। अब ये हो गया, ठीक है, दो आइटम ही रखते हैं। नीचे आते हैं, अब यहाँ पे लगाते हैं सी जी एस टी, तो देखते हैं सी जी एस टी कैलकुलेट होता है कि नहीं। तो यहाँ पे जैसे ही आएंगे तो सी जी एस टी तो कैलकुलेट ही नहीं हो रहा है। कारण क्या है इसके पीछे कि हम अलग स्टेट की बात कर रहे हैं, यानी हमारा जो कंपनी है वो किसी अदर स्टेट का है और जो हमारा ग्राहक है वो किसी अदर स्टेट का है, इस वजह से ये दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो इस दिक्कत के लिए आपको आई जी एस टी का एक लेजर बनाना होगा। मैंने पहले से बना रखा है, देख सकते हैं ये पहले से बनाया हुआ है मैंने, तो ये आई जी एस टी मैं लगा दूंगा, जैसे ही लगाऊंगा तो ये खट से कैलकुलेट हो जाएगा। अगर आपने नहीं बनाया तो आपको क्या करना होगा, अल्ट के साथ सी प्रेस करना होगा और यहां लिखना होगा आई जी एस टी, ठीक है। मैं यहाँ पे डबल जी लिख दे रहा हूँ क्योंकि एक बार मैं बना चुका हूँ तो ये डुप्लीकेट एंट्री बताएगा। और इसे डालना है ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। जैसे ही आप ड्यूटीज एंड टैक्सेस में इसे डालेंगे तो यहाँ पे देखेंगे जी एस टी आएगा, तो आपको जी एस टी चूज कर लेना है और इंटीग्रेटेड टैक्स यहाँ रखना है, बस आपका लेजर बन जाएगा। इसी को एक्सेप्ट करा लीजिएगा, ठीक है। फिलहाल मैंने बना रखा है तो यहाँ पर यह आ गया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया और इसको एक्सेप्ट करा लिया, ठीक है। एक्सेप्ट कराने के बाद करना क्या है आपको, जैसे ही आप एक्सेप्ट कराएंगे यहाँ पे उन्नीस हजार सात सौ चालीस रुपए कैलकुलेट हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से कंफ्यूजन आपकी दूर हो गई होगी और जो भी बचा खुचा और सेल्स के लिए काफी रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर सेल्स वाला नहीं, सेल्स वाला नहीं, तो जो वीडियो वायरल हो गई थी उसमें सेल्स के बारे में मैं नहीं बता पाया था। तो ये देखिए सेल्स इस तरीके से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, सारी चीजें इस तरीके से आप व्यवस्थित कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो आप इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.